Dubai Cricket Stadium में खेले गए इस मुकाबले में Pakistan team ने toss जीतकर पहले बल्लेबाजी का फैसला किया। इसके बाद पहले बल्लेबाजी करने आई Pakistan की टीम निर्धारित 50 ओवर के match में 7 विकेट के नुकसान पर महज 237 रन ही बना सकी। इस दौरान Pakistan की तरफ से जिस बल्लेबाज ने सबसे अच्छी बल्लेबाजी का प्रदर्शन दिखाया वे Shoaib Malik रहे। Shoaib Malik ने 90 गेंदों का सामना करके 4 चौके और 2 छक्के की मदद से 86.67 के औसत से 78 रन बनाए। इसके अलावा Sarfraz Ahmed ने 66 गेंद पर 44 रन और Fakhar Jaman ने 44 गेंद पर 31 रनों की पारी खेली। मिले इस आसान लक्ष्य का पीछा करने उतरी टीम इंडिया के सलामी बल्लेबाज ने शानदार खेल का प्रदर्शन दिखाया और पहले विकेट के लिए 210 रनों की बड़ी साझेदारी बना ली। इस दौरान सलामी बल्लेबाज शिखर धवन ने 100 गेंदों का सामना करके 114 रन बनाए। वहीं रोहित शर्मा ने भी शानदार बल्लेबाजी का प्रदर्शन करते हुए शतकीय पारी खेल डाली और टीम इंडिया को Pakistan के खिलाफ 9 विकेट से जीत दिला दी। रोहित शर्मा ने इस match में 119 गेंद का सामना करके 7 चौके और 4 छक्के की मदद से 111 रन बनाए। इसी के साथ अब टीम इंडिया का Asia Cup 2018 में फाइनल का टिकट पक्का हो गया है।